Good morning buddies, this is BankerBuddy banking special current affairs में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे 16, 17 एंड 18 JUNE 2020 का CURRENT AFFAIRS REVISION, जो कि रहेगा एमसीक्यू फॉर्म में। दोस्तों शुरू करने से पहले एक मैसेज है, जो लोग वीडियो को डिसलाइक करते हैं, आप लोग में से जो भी वीडियो को डिसलाइक करते हैं प्लीज़ वीडियो को डिसलाइक करने का कारण मुझे लिखिए कमेंट सेक्शन में। अगर आप लोग कारण नहीं लिख सकते तो मैं ही समझूंगा आप लोग बिना मतलब के डिसलाइक कर रहे हैं, तो फिर तो आपको भगवान बचाए। आप लोग करते ही है डिसलाइक, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला क्योंकि मैं तो अपना सिलेक्शन ले चुका हूँ। और शायद आप लोग बिना मतलब के अगर डिसलाइक ऐसे ही करते रहे तो आप अपने लाइफ में भी बिना मतलब के मीनिंगलेस ही रह जाएंगे और बस वीडियो को डिसलाइक करते ही रह जाएंगे। तो कोई बात नहीं। और अगर आप लोगों में इतना गट्स है तो प्लीज़ वीडियो को डिसलाइक जो करते हैं उसका कारण आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए ताकि मैं उसको सुधार कर पाऊँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर किए हुए। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Which state UT has prepared poultry policy 2020 for the first time to boost poultry industry in the region? तो कौन सा स्टेट या आ, आपका यूनियन टेरिटोरी है जिन्होंने पोल्ट्री पॉलिसी लाया है जिसके अंदर वो पोल्ट्री प्रोडक्शन को जो है वो और बेहतर करना चाहते हैं। ये है आपका जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, ये है आपका डल झील, डल लेक। ठीक है दोस्तों, इसलिए मैंने इसका पिक्चर दिया है ताकि आप लोग इसको अपने दिमाग में बिठा सको आंसर के साथ रिलेट करके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The fortieth GST council meet handed headed sorry headed by Finance Minister Nirmala Sitharaman was held recently virtually. Under which article of Constitution GST Council was formed? तो फोर्टीथ जीएसटी काउंसिल मीट जो है वो हाल ही में किया गया, वो वर्चुअली मतलब ऑनलाइन वीडियो कॉल के ज़रिए। तो कौन जो जीएसटी काउंसिल जो है वो जो बनाया गया है वो कौन से आर्टिकल के अंदर बनाया गया है? ये है आपका आर्टिकल 279 ए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो है इसके बारे में दिया गया है। ठीक है, कोई वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा अच्छे से देख लीजिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। India along with 12 other countries lead the verified initiative launched by the UN to fight misinformation about COVID-19. What is the theme of verified? तो ये एक वेरीफाइड इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है जिसके तहत जो।
आपके जो मतलब गलत इन्फॉर्मेशन जो सर्कुलेट होता है व्हाट्सएप, फेसबुक ये सब में, तो उसमें जो है एक रोकथाम, रोक लगाया जा सके और लोग उसमें ना फंसे और सही जानकारी जो है वो दिया जाएगा। तो उसी का जो नाम रखा गया है वो वेरीफाइड रखा गया है। तो इसका क्या है थीम, ये है आपका साइंस सॉलिडरिटी एंड सॉल्यूशन। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which private sector bank has launched Insta Flexi Cash on online overdraft facility for its salary account customer? तो कौन सा प्राइवेट बैंक है जिन्होंने कि इंस्टा फ्लेक्सी कैश नाम का एक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी लाया है? तो ये है आपका आईसीआईसीआई बैंक। दोस्तों ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी क्या होता है, मान लीजिए आपका एक अकाउंट है, ठीक है, उसमें आप जितने बैलेंस रखते हैं, ठीक है, वो एक जो न्यूनतम बैलेंस है वो छोड़ के आप उसका पूरा इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। लेकिन ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी में क्या होता है कि आप एक जो बैंक के द्वारा एक लिमिट किया रहता है, ठीक है, कि मैंने जैसे मान लीजिए आप मेरा एक बैंक है, तो मैं गया बैंक में, मैंने कहा कि मुझे ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी चाहिए, तो बैंक क्या करेगा, आप मेरा डॉक्यूमेंट्स लेके ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी चालू कर देगा। इससे क्या होगा, मान लीजिए मेरे अकाउंट में दो हज़ार रुपये है या पाँच हज़ार रुपये है, लेकिन बैंक द्वारा दिए गए जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी होता है वो दस हज़ार से शुरू होता है, कोई पंद्रह हज़ार देता है, कोई बीस हज़ार देता है। तो इससे तो बैंक ने मान लीजिए मुझे दस हज़ार का ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दिया है, तो इससे क्या होगा कि मैं अगर मेरे अकाउंट में भले ही पाँच ही हज़ार है, लेकिन मैं दस हज़ार तक इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन और दूसरे केसेस में, ठीक है। तो ये होता है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। लेकिन हाँ, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी में क्या होता है, अगर बैंक आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दे रहे हैं तो अगर आप उसमें से मान लीजिए कि आपका फाइव थाउजेंड का आपका आपके पास अकाउंट में है, आप दस हज़ार तक खर्चा करते हैं, तो जो फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा आप खर्चा कर रहे हैं उस पर आपका कुछ इंटरेस्ट लगता है, ठीक है, वो एक रेट होता है। चलिए, हो सके होप मैंने आपको समझा पाया हूँ, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। RBI has proposed to set the age limit of chief executive officers and whole time directors of bank to dash years. तो आरबीआई ने क्या किया है, जो बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स होते हैं और डायरेक्टर्स होते हैं, पहले उनका कोई एज लिमिट नहीं था, वो किसी भी एज तक हो सकते थे, लेकिन अभी क्या किया है आरबीआई ने, उसको एक एज लिमिट में डाल दिया है, ठीक है। तो वो कितना है, ये है आपका सेवेंटी ईयर्स, सेवेंटी ईयर्स तक का एज लिमिट लगा दिया है आरबीआई ने। अब सेवेंटी ईयर्स होते ही वो लोग रिटायर हो जाएंगे या तो उस पद पे नहीं रह पाएंगे, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। RBI has made some changes to the monitoring structure of financial markets infrastructure and retail payment system recently.
Which among the following was designed as a system wide important payment system? तो आरबीआई ने क्या किया है, कुछ चेंजेस किए हैं जो फाइनेंशियल मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर है और रिटेल पेमेंट सिस्टम है, ठीक है, उन पे और एक सिस्टम लाया है पेमेंट का। तो इसको क्या कहते हैं, ये कौन से द्वारा, किसके द्वारा ला गया, लाया गया है, ये है आपका एनपीसीआई के द्वारा लाया गया, ठीक है, national payment corporation of India, ठीक है, इनके द्वारा जो है लाया गया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who chairs the committee restructured by IBBI for corporate insolvency resolution and liquidation process? तो एक कमेटी बनाया गया है आईबीबीआई द्वारा, ठीक है, जो मतलब कॉरपोरेट या बैंक जो है इंसॉल्वेंसी दिवालिया हो जाता है या तो लिक्विडेशन प्रोसेस उसमें पैसा डालने के होता है, तो उस, उसके लिए एक कमेटी बनाया गया है। उसको हेड कौन बनाया गया है, उसका हेड बनाया गया है आपका उदय कोटक को, ठीक है दोस्तों, उदय कोटक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Name the robot which was launch by Central Railways to boost the screening and surveillance of passengers. कौन सा रोबोट है जिसका क्या नाम है उस रोबोट का जिसको कि लाया गया है सेंट्रल रेलवे द्वारा, ताकि जो लोग आते जाते हैं उनका जो थर्मल स्क्रीनिंग है, ठीक है, और दे, देखा मतलब दे, वो, वो करे ताकि जो रेलवे स्टाफ्स हैं वो सीधे एक्सपोज ना हो, ठीक है। तो ये है आपका कैप्टन अर्जुन, ठीक है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे रोबोट बनाया गया है, इसका नाम दिया गया है कैप्टन अर्जुन। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who authored the biography of Dadabhai Naoroji titled Naoroji Pioneer of Indian Nationalism? किसने ये बुक लिखा है दादा भाई नारोजी के ऊपर, ठीक है, उनका नाम क्या है, उनका नाम है आपका दिनियर पटेल। ये देख सकते हैं, ये है दिनियर पटेल, ठीक है, इन्होंने बुक लिखा है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Sushant Singh Rajput who is in news recently is renowned. Sushant Singh, Sushant Singh Rajput हाल ही में न्यूज़ में थे, आप लोगों को सबको पता है क्यों थे, ठीक है, बहुत ही दुखद घटना है। हम लोग, मुझे यह ऐसा मानना है कि वो हमेशा हमारे दिल में रहेंगे, ठीक है। चलिए इसका आंसर है एक्टर, आप लोगों को सबको पता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। When was World Elder Abuse Awareness Day observed annually? तो वर्ल्ड एल्डर एबस अवेयरनेस मतलब जो बुजुर्ग लोगों को जो आपके बहुत से उनके बच्चे जो है गाली देते हैं, ठीक है, उनको हैरास करते हैं, उसी के ऊपर ये डे है। तो ये कब मनाया जाता है? ये है आपका जून 15 को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। India's first natural gas trading platform Indian Gas Exchange was launch by Dharmendra Pradhan recently. Where is the headquarter of IGX located? तो इंडियन नेचुरल गैस जो है उनका एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बनाया गया है, लोग उसमें खरीद फरोख्त कर सकते हैं।
जैसे आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होता है जिसमें स्टॉक्स का होता है आपका खरीद फरोख्त, वैसे ही <clears throat> इसमें आपका ऑयल का होगा, ठीक है। तो ये कहाँ पे हेडक्वार्टर है इसका? ये है आपका न्यू दिल्ली, ठीक है। न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर आईजीएक्स का है और ये है धर्मेंद्र प्रधान, पहचान लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। EPFO has launch multi location claim settlement facility recently, the EPFO functions under which ministry? दोस्तों हाल ही में ईपीएफ, ईपीएफओ ने जो है एक multi location claim settlement facility launch किया है। ये क्या है मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ऐसा है कि पहले जब जहाँ पे आप रहते थे, ठीक है, मान लीजिए आपका ईपीएफओ अकाउंट है, ठीक है, आपको पीएफ का जो फंड पैसे है उसको क्लेम करना है, उसके लिए आप जहाँ पे रहते थे वहीं के आपको ऑफिस में जाना पड़ता था, ठीक है। तो मान लीजिए अब आप कोई दूसरे स्टेट में आप शिफ्ट हो गए, तो आप वहाँ पे भी अपना अब क्लेम कर पाइएगा, जो कि पहले नहीं होता था, ठीक है। तो यही है multi location claim settlement facility. तो ये कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? ये है आपका आता है ministry of labour and employment. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Which state UT has signed 12 MOUs recently to attract the investment worth rupees 16,330 crores? तो कौन सा स्टेट है जिन्होंने हाल ही में 12 जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू का फुल फॉर्म होता है साइन किए गए हैं और 16,030 करोड़ का इन्वेस्टमेंट लाया है। ये है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र सरकार ने ये किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Manipur government has inaugurated 3 project undertaken by the state public health engineering department recently. Who is the CM of Manipur? Manipur government में हाल ही में क्या है कि उन्होंने पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट को आपका लॉन्च किया है। तो मणिपुर का सीएम कौन है? ये है आपका बीरेन सिंह, ठीक है, पहचान लीजिए बीरेन सिंह को, बीरेन सिंह है मणिपुर के सीएम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which state has adopted flattered factory model to ensure the availability of industrial land? कौन सा स्टेट है जिन्होंने फ्लैटेड फैक्ट्री मॉडल को लॉन्च किया है ताकि जो इंडस्ट्री के लिए लैंड अलग से वो अवेलेबल हो सके? ये है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश ने ये प्लान लाया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which payment bank has launch Suraksha salary account for M S M S M Es recently? कौन सा बैंक है जिन्होंने हाल ही में एम एस एम एस के लिए सुरक्षा सैलरी अकाउंट लाया है? ठीक है, ये है आपका Airtel payment bank. Airtel payment bank लाया है ये सिस्टम ताकि आपका पेमेंट भी बढ़िया तरीके से हो सके और सुरक्षा भी रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Central government has infused capital of rupees 5,298 crore to which company organization? तो सेंट्रल गवर्नमेंट है कौन से ऑर्गेनाइजेशन, कंपनी ऑर्गेनाइजेशन में 5,298 करोड़ का पैसा देने का पैसा दिया है? तो ये है आपका Indian infrastructure finance company limited IIFCL, ठीक है, इनको दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the forex reserve of India crossed dash dash billion dollar for the first time as per RBI data in June 2020। तो फॉरेक्स रिजर्व क्या होता है? हम लोग का फॉरेन कंट्री का जो आपके पैसे होते हैं उसका जो है एक भंडार होता है, उसी को फॉरेक्स रिजर्व कहते हैं, ठीक है। तो ये जो है पहली बार जो है बहुत हाई पे चला गया है। तो ये कितना गया है? ये है आपका फाइव फाइव हंड्रेड बिलियन, ठीक है, फाइव हंड्रेड बिलियन का चला गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which company has appointed as auditor of the next three year for PM CARES. तो कौन सा कंपनी को जो है ऑडिटर नियुक्त किया गया है पीएम केयर्स के लिए? ऑडिटर क्या होता है? वो पूरे पैसे का हिसाब किताब रखेंगे अगले तीन साल के लिए। <clears throat> तो आंसर है आपका सार्क एंड एसोसिएट्स, ठीक है, सार्क एंड एसोसिएट्स इस कंपनी का नाम है और इनको ही जो है आपके रखा गया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Name the Indian NGO which has won the Biodiversity Award 2020 presented by Prime Albert two Prince Albert two of Monaco Foundation. कौन सा इंडियन एनजीओ है जिसको कि बायोडिवर्सिटी अवार्ड 2020 मिला है, ठीक है, और प्रिंस एल्बर्ट टू ऑफ जो मोनाको का मोनाको फाउंडेशन है उसके द्वारा ये दिया गया है। ये है आपका Deccan development society, Deccan development society जो है इनको ये मिला है। डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी जो है वो हैदराबाद बेस्ड है, एनजीओ है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What is the India's rank based on number of nuclear warheads present in a country as per SIPRI yearbook 2020? US topped with 5800 nuclear warhead. तो इंडिया का रैंक कितना है इसमें, जो वार है मतलब न्यूक्लियर वार मतलब न्यूक्लियर वेपन्स है, ठीक है, उसमें जो है इंडिया का रैंक कितना है, उसमें यूएस जो है वो टॉप पे है, उसका जो रैंक है वो 5800 का है, ठीक है। ये है आपका सिक्स, इंडिया का रैंक जो है वो सिक्स पे है, ठीक है, टॉप पे है यूएस 5800 के साथ, रशिया है सेकंड six thousand, six thousand three hundred seventy five, ठीक है। ये शायद कुछ मिस्टेक लग रहा है, ठीक है दोस्तों, इसको इग्नोर कीजिए थोड़ा सा, लेकिन हाँ रैंकिंग सही है, ठीक है, यूएस टॉप पे रहेगा, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The New Delhi based Competition Commission of India CCI has approved the acquisition of which among the following company by MacRitchie Investment Private Limited. तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया है एक्विजिशन, मतलब उसको ओवरटेकिंग करने का, टेकिंग ओवर करने का मैक रिची इन्वेस्टमेंट कंपनी के द्वारा। तो वो कौन सी कंपनियां है? ये है आपके ये तीनों जो ऊपर के ये तीनों हैं, ये तीनों कंपनियां जो है इनको ओवरटेक आपका एक्विजिट एक्विजिट करने का जो है निर्देश दिया है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Name the portal which was launch by West Bengal CM Mamata Banerjee to help IT professionals. कौन सा पोर्टल है जो कि आईटी प्रोफेशनल के लिए शुरू किया गया है ताकि उनको हेल्प किया जा सके? ये है आपका कर्मभूमि। ये कर्मभूमि नाम का एक जॉब पोर्टल है, इसको शुरू किया गया है ताकि जो आईटी प्रोफेशनल्स है उनको जॉब दिया जा सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The 500 year old submerged temple was found under which river in Orissa recently? हाल ही में उड़ीसा के कौन से नदी में जो है 500 साल पुराना एक मंदिर जो है वो मिला है जो कि नदी के अंदर था। पानी कम होने की वजह से जो है ये मंदिर ऊपर दिखने लगा है। ये है आपका महानदी रिवर, महानदी रिवर में ये मिला है। दोस्तों एक और क्वेश्चन है इसमें से बन सकता है कि किसने ये फाउंड किया है इस प्रोजेक्ट को, जो जो ये खोज रहे थे ये कौन थे? इनका नाम था दीपक कुमार नायक, ठीक है। ये अच्छे से नेम याद रख लीजिएगा क्योंकि ये भी पूछ सकते हैं आपके कि किन्होंने ये फाउंड किया है, ठीक है। तो इनका नाम है दीपक कुमार नायक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The International Day of Family Remittances was observed every year on. Family remittances day हर साल कितने डे को, कौन से डे को मनाया जाता है? ये है आपके जून 16 को। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। When was World Wind Day observed annually? World Wind Day कब मनाया जाता है? ये है आपके जून 15 को, ठीक है। जून 15 को वर्ल्ड विंड डे मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The Sports Ministry plan to establish Khelo India State Center of Excellence under the Khelo India scheme to enhance India's performance in Olympic. Who is the present Youth Affairs and Sports Minister? तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो है उन्होंने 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 उन लोग प्लान कर रहे हैं कि Khelo India State Centres of Excellence बनाया जाएगा, मतलब हर स्टेट में एक ऐसा सेंटर बनाया जाएगा जहाँ पे कि जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनके लिए उनको ट्रेनिंग दिया जा सके और वो ओलंपिक में बेहतर कर सके, ठीक है। तो हमारे क्या नाम है हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर का? ये है आपके किरण रिजिजू जी, ठीक है। किरण रिजिजू जी है जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The Serum Institute of India has signed agreement with UNICEF and Gavi to supply pneumococcal conjugate conjugate vaccine PCV जिसको शॉर्ट में कहते हैं to low income countries. Where is SII located? दोस्तों सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है।
ये जो है एक वैक्सीन बनाया है जो कि सप्लाई करेगा जो लो इनकम कंट्रीज़ है उनको। तो कहाँ पे C S S I S I I का लो हेडक्वार्टर है, ये है आपका पुणे। पुणे में जो है एस आई आई का हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। India has joined an initiative namely Global Partnership on Artificial Intelligence recently as a funding member. GPAI will be supported by Secretariat to be hosted by which organization? तो इंडिया जो है ये एक जॉइंट इनिशिएटिव लाया है, ग्लोबल पार्टनरशिप लाया है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आपका GPAI के साथ, ठीक है। तो ये कौन से ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा होस्ट किया जाएगा? ये है आपके organisation for economic cooperation and development, जिसको शॉर्ट में ओसेड कहा जाता है, ठीक है, OECD कहा जाता है। चलिए नीचे डिटेल से आप लोग पढ़ लीजिएगा। सॉरी दोस्तों, थोड़ा बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए माफ़ी चाहूँगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। How many people fell into acute food insecurity since February 2020 as per Rome based FAO report? तो कितने लोग हैं जो एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी मतलब उनको खाना सही से नहीं मिलेगा, ऐसे इसमें आपके आएंगे, ठीक है। तो ये जो है ये रिपोर्ट पब्लिश किया गया है, ठीक है, FAO के द्वारा। तो ये आंसर है आपके 45 मिलियन, 45 मिलियन लोग जो है उनको खाना सही से नहीं मिलेगा दोस्तों। बहुत अब बोल सकते हूँ मैं, दुखद ये होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। The first ever distribution of assistive aids and devices to Divyangjan held through virtual platform under ADIP scheme recently. The ADIP scheme is initiative of which ministry? ADIP एक स्कीम लॉन्च किया गया है जिसके तहत जो है जो दिव्यांगजन है उनको असिस्टिव डिवाइस लाइक जो आँख से देख नहीं पाते उनको स्टिक, जो, जो चल नहीं पाते उनके लिए कुछ बैटराइज्ड मोटराइज्ड जो है थ्री व्हीलर आपका वो कहते हैं मोटराइज्ड चेयर जो है वो, और ये सब चीज़ें दिए गए हैं। तो ये है आपके ministry of social justice and empowerment, ठीक है, इनके द्वारा जो है ये दिया गया है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which bank has approved to provide second loan of 750 million dollar to India under COVID-19 crisis recovery facility CRF? ठीक है, कौन सा बैंक है जिन्होंने एक सेकेंड लोन जो है दूसरा लोन दिया है इंडिया को कोविड नाइन्टीन क्राइसिस में लड़ने के लिए? ये है seven thousand seven hundred fifty million dollar का। ये है आपके एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है, इनके द्वारा जो है ये लोन दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Name the insurance company which has collaborated with tech firm Tropogo Limited to launch India's first pay as you fly insurance for drone owner.
तो दोस्तों कौन सा कंपनी है, इंश्योरेंस कंपनी है जिन्होंने कि ये ट्रोपोगो लिमिटेड के साथ टाई अप करके एक इंश्योरेंस लाया है उन लोगों के लिए जो ड्रोन उड़ाते हैं। तो ड्रोन का जो है वो इंश्योरेंस होगा ताकि अगर उसको कुछ हानि हो जाए तो आपको पैसे मिल जाएंगे, ठीक है। ये है आपके HDFC Ergo General Insurance Company Limited. और पे एज यू फ्लाई का मतलब क्या होता है ना कि जब आप उसको उड़ाएंगे तभी आपका इंश्योरेंस लागू होगा, नहीं तो वो नहीं होगा, ठीक है। ये है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Who headed the panel formed by SEBI to suggest measures to strengthen enforcement of SEBI? तो एक पैनल बनाया गया है, ठीक है, सेबी के द्वारा इससे इसको बनाया गया है ताकि सेबी को जो है वो उनका जो एनफोर्समेंट है, उनका जो वो आपका कार्य है उसको और बढ़िया तरीके से उसको लागू किया जाए, ठीक है, नियम के साथ। तो इस कम इस जो है पैनल बनाया गया है, इसका हेड किसको बनाया गया है, ये है आपके अनिल दवे। अनिल दवे जो कि आपका सुप्रीम कोर्ट जज है, ठीक है, इनको बनाया गया है। Next, which company has signed climate pledge initiative Amazon and Global Optimism to become net zero carbon by 2040? तो कौन सा कंपनी जो है जिनके द्वारा एक आपका इनिशिएटिव लिया गया है ताकि 2040 तक जो है ये नेट ज़ीरो कार्बन, मतलब इनके द्वारा इनके कंपनी के मान लीजिए ऑफिस है उनमें से कुछ कार्बन निकलता है जैसे एसी वगैरह लगे होते हैं, तो ये टारगेट रख रहे हैं कि 2040 तक जो है ये zero carbon, net zero carbon हो जाएंगे, मतलब थोड़े से भी मतलब एकदम कार्बन जो कार्बन का जो निर्गत है उसको बंद कर देंगे, ठीक है। तो कौन सा कंपनी है, ये है आपका इन्फोसिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Find the Indian startup which were part of the list of technology pioneer of 2020 released by the World Economic Forum WEF। कौन सा इंडियन स्टार्टअप है जिनको कि जो कि टेक्नोलॉजी पायोनियर ऑफ 2020 के लिस्ट में दिया जगह दिया गया है? ये है आपके दो कंपनीज है, ये स्टील एप्स है और जिस्ट मनी, इन दोनों को जो है ये मिला है जगह इस लिस्ट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, name the BCCI's first ombudsman who has got 1 year extension as ethics officer and ombudsman, ठीक है। कौन बीसीसीआई का फर्स्ट जो ओम्बड्समैन है उनको एक साल के लिए फिर से एक्सटेंड किया गया है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है आपका डी के जैन, ठीक है। डी के जैन को जो है एक साल के लिए और एक्सटेंड किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, What is the India's rank in largest recipient of FDI in 2019 as per World Investment Report 2020? तो इंडिया का रैंक कितना है आपका एफडीआई इन्वेस्टमेंट में, जो कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2020 के द्वारा रिलीज़ किया गया है। ये है आपका इंडिया का रैंक है नाइन्थ, ठीक है, इंडिया का नाइन्थ रैंक है और टॉप पे है यूएस, ठीक है, यूएस में सबसे ज़्यादा एफडीआई में इन्वेस्टमेंट हुआ है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which country rank top in World Competitiveness Index 2020 prepared by International Institute for Management and Development, India rank 43rd। तो कौन सा कंट्री है जिन्होंने वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में जो है टॉप किया है? ये है आपके सिंगापुर, सिंगापुर ने टॉप किया है। इंडिया का रैंक 43rd है, ठीक है, याद रख लीजिएगा दोस्तों। इंडिया सिंगापुर का फेमस जगह है ये, ठीक है, और ये स्टैचू जो आप देख रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which zone of Indian Railways has installed an automated ticket checking and managing access ATMA machine recently in Nagpur station? कौन से जोन ने जो है ये एक आ, आपका आ, जैसे एटीएम से पैसे निकलते उसी टाइप का एक टिकट चेकिंग मशीन ऑटोमेटिक, ठीक है, ये लगाया गया है नागपुर स्टेशन में। तो कौन सा जोन के द्वारा? ये है सेंट्रल जोन, सेंट्रल जोन के द्वारा ये किया गया है, ठीक है, जिससे कि ऑटोमेटिक चेकिंग हो जाएगा टिकट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The fourth edition of Asian Youth Para Games is going to be held in which country in December 2021? तो एशियन यूथ पैरा गेम्स जो है 2021 में कहाँ होने वाला है, ठीक है, ये इसका फोर्थ एडिशन होगा, ये होगा आपके बहरीन, ठीक है, बहरीन में ये होने वाला है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। When was the World Day to Combat Desertification and Drought observed annually? तो कब जो है डिसर्टिफिकेशन एंड ड्राफ्ट ऑब्जर्व्ड जो है वो मनाया जाता है, ठीक है, ये है आपके 17 जून को, 17 जून को जो है ये मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Rajmohan Bohra who passed away in June 2020 is a renowned. Rajmohan Bohra उसका हाल ही में जो है निधन हो गया है। वो किस लिए जाने जाते थे? वो जाने जाते थे आपके army personnel, as a army personnel थे और वो लेफ्टिनेंट जनरल थे आर्मी में, ठीक है, उनको महावीर चक्र भी मिल चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और ये शायद हमारा आखिरी क्वेश्चन होगा आज का। Who authored the book title Klara and the Sun? किसने जो है एक बुक लिखा है जिसका नाम है क्लारा एंड द सन, ठीक है, ये है आपके काजो इशिगुरा, ठीक है, काजो इशिगुरा इनका नाम है, ये नोबेल प्राइज विनर है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। होप आपको सेशन अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो, ठीक है दोस्तों। चलिए आज के लिए इतना ही। आप लोग सब स्वस्थ रहिए, बेहतर रहिए, ठीक है। जय हिंद।